नमस्का दोस्तों मैं हूँ आसे जुपता और मेरी यूडिव चैनल विद्ध्यार्थी प्रिवन आपका श्रागत है तो दोस्तों आज की कड़ी के अंतर हम चलेंगे UP, TGT, PGT, LT, RRB और SST के अंतरगत और NET के अंतरगत जो इतिहास से संबंदित महारपूर प्रशन है उस को अंतरगत तो दोस्तों आज की कड़ी के अंतरगत चलेंगे NCRT पाटकरम पर आधारित हमारे यूरोप में राष्टवाद से संबंदित जो अब तक आपके प्रतिकी प्रिच्छाम प्रशन पुछेंगे हैं उन प्रश्टों को त्रंखला के अंतरगत तो अगर आप चैन दोस्तों जर्मनी की एक एक एकरण की आधार सिला किष्णे तेयार की थी ऑफसन देखेगा बिलियम पर्थम ने बिसमार्क ने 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 पॉलियन बॉनपार्ट ने यह वाल्टेर ने तो जली से कि दोस्तों एंसर को गेस करें वीडियो को पुश्कर कर सकते हैं उसका देख स पर हैं कि प्रश्ण दोस्तों पूछा रहा है कि जर्मनी की एक एक एकरण की आधार सिला किष्णे तयार की थी तो जो जर्मनी की एक एकरण की आधार सिला तयार की थी वह त्यार की थी नेपॉलियन बॉनपार्ट ने तो आपका आपसन नंबर सी यहां पर करिक्ट है आग और देखेगा इटली को फ्रांस को हंगरी को या यूनान को तो ज़से करें दो यूरोपी सब्वधा का पलना किसे कहते हैं यह यह आपके एक्जामों कई बार पूछा गया दोस्तो प्रश्न है तो कहा जाता है दोस्तो यूनान को किसको जाता है यूनान को ऑफसन नमबर डी यहां पर करेक्ट है अगे चलते दोस्तों अगले कोशन की तरफ अगला परसे देखे दोस्तो फ्रैंक्फट की संझ पभी थी अधारो सो !!! छाचाटीव में वर्थ 1870 में प्रेंफट की संदी हुए थी इसी संदी के बात दोस्तों जर्मनी के एक इक्राण का पूर्ण हुआ था तो आपको यह याद रखना है दोस्तों अगले कोशन की तरफ अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो इसे लिए कर दिए और अपने दोस्तो 1878 में वर्थ 1819 में वर्थ 1861 में या वर्थ 1871 में तो जली से दूस्तों करी इंसर को कि जर्मनी के एक्राण का पूरा हुआ था तो दोस्तों अभी हम लोगों ने देखा कि जो फ्रैंकफर्ट के संदी हुए थी वह कभी थी 1871 में तो यहां पर भी दोस्तों याद रखना है जर्मनी के एक्राण के बाद चांसलर कौन बना था बिलियम पर्थम ने रखना है पर्थम भी समार नेपौनियन जोपाइब हो यह वाल्टेयर को जलिसह सब्सक्राण के बाद चांसलर और जर्मनी का बना था कि असके चानसलर का धरविट्यों फान से आपगे क्राण जो विसमार्क था वो कूट नितिक भीक्टी थे और इसने क्या क्या है दूस्तों जर्मणी में ही क्या ओपनी अच्छे कारियों के दौरे से जर्मिन के एक इकक्रण किया और साथ ही साथ इसने एक नीद बनाई थी उसका नाम से लो और रक्त की नीद की बात इसके नाम से जुड़ती है तो बिस्मार्क में यह देहां अखेगा दूसरों लो रक्त की नीद की बात करता है अगे चाहते है सब्सक्राइब करेंगे अगले कोशिन के तरफ लिए अगला कोशन देखेगा विस्मार्क जर्मानी का चांसर कब बना 1840 में 1870 ध्यां या अठाव सोबगा सब्सक्राइब तो जैनल से सकते हैं दो जो बिस्मार्क अपने देखा कि चांसर बना था तो कब बना तो वह बना था 1862 इस भी में ठीके दूस्तों बिस्मार्ट जर्मणी का चांसर बना था तो आपको अफ्शन नम्बर सी यहां पर करेक्ट दूस्तों याद रखिएगा अगरे दूस्तों अगले कोश्ण की दरफ कि अगले कोश्ण देखेरी दूस्तों वर्ज 1789 में फ्रांसेसी करांती कि किसके सास्थान काल में रही थी यानि दोस्तों जो 1789 की ट्रांती हुए थी ठीक है चार जुल्ए 1aq17 को करांती थी तो यह Ihां पताना है यह जूराओ नपुरियंभु कि तो यह दोस्तों हुई थी वह लूई सुलामा के लूई सुलामा था जो फ्रांस तो जो लूई सुलामा था ठीक है यह फ्रांस यह क्या था फ्रांस का था निरमकुष आ सकता याद रखना दूस्तों ठीक रंक कुषा सकता इचिंशने क्या किया था फ्रांस पर इतने जादा कर जिला झिए थे इतना जाएक्या टैक्स लगा दिया था कि वहां कि और पर भी तकी इस पूब क्रिसक वर की तो जली स्वेस करें दूस्तों के फ्रांसी तुन ex किस वर्ग यह थी अगर आपके घर में दोस्तों कोई हाई स्कूल या इंटर से संब्धित विद्यार थी है जो इतियास से संब्धित पड़ता है उसको भी आप इस वीडियो को सेर कर सकते हैं उसके पाठ करम साथ कि आधारी थे जो आपके प्रतिग्यों से जुड़ा होता है ताकि उसको भी मद्ध मिल सके तो चलिए जो से गेस करिए दोस्तों एंसर कि 179 फ्रांसेस करांती हुए थी उसमें मुख विभूम का किस वर्ग थी तो दोस्तों थी वह मद्यमर्गी तो अप्सन नंबर भी यहां पर करेक्ट है दोस्तों मद्यमर्ग क्या ही वर्ग आते थ से जो मद्दम और के थे इन पर क्या क Families बहुत ज्यादा कर लगने से वां का की जशनता थी इसने दो सब्बते हैं दो रांती है उसे मिलता है इसी प्रांसीसी किरांथी से इसका जन्म होता है अगर चायते हैं दोस्तो अग्ले कुशन के तरफ कि अधिया उत्व कुछने देखिंग इंग इट्ली सोसाइटी की स्थापना किसने की थी वाल्टेर ने मेजणी ने चाबूर ने विसमार्क ने टो जलसर किसे कर से इंपोर्टन बैरी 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 इंपोर्टन कांतर में इसके इसफान कर सकते हैं या इसके सोड़US सकते हैं है है तो जो यंग इटली सुसाइटी की स्थापना तो याद रखेगा तो यहाँ पर जो सब्सक्राइब कर जाता है अपसर नंबर यहां पर करेक्टर दुस्तों है मैं जानी जो था यंग इटली सुसाइटी की स्थापनाइस ने कि थे आगे चलते दुस्तों आगले कुशन की तरफ अगले कुशन दोस्तों बेरी-बेर इंपोर्टेंट यह भी कई बार नम पुछे गया दुश्तों ठीक इंपोर्टेंट के अंतरव रखेएगा दुस्तों तो यहां प्रेश्ण क्या पुछा जाए रहा है बियाने संदी कभी थी वर्स 805 में वर्स 1810 में वर्स 1815 में या वर् तो दोस्तों जो ब्याना की संदी होई थी वर्थ 18-15 में ही ब्याना की संदी होई थी जह संदी के बाद क्या हुए जर्मणी क्या क्या तूट गया और उसने क्या क्या दित्ते विश्रद की सुरवाथ में अपना योगदान दिया था तो आप यह भी आद रखेगा अगर रूस और प्राशा सब्सक्राइब तो जैसे करें दुस्टों की जो निपॉलियों मुरापाट को वर्थ 1815 में ठीक है आज वाटर लू के कहाँ वाटर लू के मैदान में ठीक है दूए था जब रखीएगा वाटर लू के मैदानमें जैसे हम लो कहते है पानी पद यह सब क किण-- किन देशों ने मिलकर हराए था वॆटरलू के मैदान में हराया था अगले कोशन की तरफ तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब करें और लिए और आपने वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक कर दीजे ताकि हम लोगे जो मेहनत है वह आप लिए से इसका पढ़ना मिल सके तो चलिए दोस्तों आगे चलते हैं अधिक पसंद करूँगा या किस ने कहा थार यान-वाल्टे ने ने नप्ollीन बौनपार्ट ने चाल्स-दसं ने तो जली्छेकर किस ने गाल था चाल्स-दसं में निपॉल्डीन बौनपार्ट या वाल्टे या लोड़ी से लाहम. तो यहां पर ऑफसर नंबर डी यहां पर करेक्ट है दूस्तों चार्ज दसम नहीं कहा था कि मैं अंग्री राजा की बहांती सासन करने के पेच्छा लकड़ी काटना दिख पसंद करूंगा आगे चलते हैं दूस्तों अगले कोश्चन की तरफ तो गैस करिए टूडर वर्सका इस्टूर्ट वर्सका या बोब्रो राजियंस का या कोई नहीं तो बताना दूस्तों जली से करी कि 1709 से फ्रांसे सी करांती हुए थी उस करांती के समय वहां किस राज्वांस में सा सकता तो वहां पर लुई सलामा था अभी बताएगा दूस् नहीं वह चुश्त Kirsty राज्वांस से सम्मंदित था तो यहां दूश्त रोस्ता बुब्रो राज्वांस से तो जinen 789 करांटी फ्रांसे से करांती तुस्थ हुम्हें बुब्रो राज्वांस दें जूर राज्वांस में जो राजला था वह थ हुदा लूई सलाना घाए तो अगले कोशों के दरफbike हाया अगला कोश्ण के तो फ्रांस में कि सासन के दोरान सभी वे स्क पॉर्टों को मता दिकार प्राप्त हुआ लूिस लाहुँए के संकर में या जिरॉंदिस्त सासन कर में नेपॉलिन के शाषण कर में या जीकोविन सब के सासनकाल में या जैकोविन के सासनकाल में बताई दोस्तों तो यहां पर आफ्सन नंबर सी यहां पर करेक्ट्रेस है दोस्तों क्योंकि उपताई को अधिकर नेपोलीयन सैंता यहिए नेपोलीयन कानून कीस वर से लागू किया गया था 1789 में 1791 में या 1801 में यह 180 1204 में तो तो जैसे करें दूस्तो नेपॉलीन संटा किस वर्स लागू किया था तो लागू कि गया था दूस्तो अठार से चार इज़ी में अफ्सन नमर्डी यहां पर करेक्ट है दूस्तो अगले कोश्ण की तरह चलते हैं कि अगले कोश्ण देखें दूस्तो प्रासा का साथ कौन था नेपॉलीन मुनापार्ट नेपॉलीन थर्ड विक्तर एमेन्यूल या बिलियम प्रथम तो दोस्तों यह प्रश्ण पूछा गया है कि जो प्रासा का साथ कौन था तो था दूस्तो ऑफ्सान गलदी यहां प्रश्ण की तरफ प्रथ वैरी वेरी मुनाबे ठ्रश्ण पूछा रहा है उरोप का मरीज कसे कहा जाता था रूस को जर्मनी को तुर्की को या यूनान दोस्तों य litष किसे कहा जाता था तो जो कहा जाता था है तो तुर्की को तुकी को ही नहीं क्नित यह रहता है तॉ आप तरकी पर नहीं लिखा रहीगा ये भी यह रहेगा आगे चलते दोस्तो अगले कोशन की तरफ अगले कोशन देखे दोस्तो मैटर निक कौन था आश्टिये का चैंसलर था या प्रासा का चैंसलर था या फ्रांस का समराड था या रूस का जार था या भी जार के लिजए ठीक है कि रूप में जू राजा होता था उसे जार कहते थे जुब भाषा जो भी राजा होता सब्सक्रार कहते थे जुल और श्रीक तीजहाँ कि तरफ लूच आले कि तरफ लाल कुर्ती नामक संस्था की स्थापना किस ने कि थी यहां लाल कुर्टी नामक संस्था कि किसने किया था काबूर ने मैजनी ने यजा वयल्ली ने कि लाल कुर्ती नामक संगठन किस्ठापना किसने किए थी जगठन किसने किया था आपको बताना है दोस्तों गेस करी ऐली से फटा-फट से हैं और आपके आध्युनिक भारत से ऐंतर गैस संखला में तो आप कोई परीचे की परिचा सकते हैं तो असके नीचे क्मेंट कर सकते हैं उन प्रेशनों को आपको उसमें को उन्सी को आपको को वी चाहिए कोई चाहिए तो आप इस एफार प्रेशनक कि जो लाल कूर्ति नामक संगठन की स्थापना दे सकते हैं आगे चाहते अगली कोशचन की तरफ कि अगला कोश्चन देतो राष्टवात की आउधरणा का जन्म किस घटना से माना जाथा है यानि जो राष्टवात के निशनल वाद के सकते हैं राष्टवात की अउधर्णा का जन्म किस घटना से माने जाता है दर्मसुदर अंदोलन से गौरपूर्पूर्ण करंती जो 1688 या फ्रांस की करंती 179 या सुतंता सग्राम जो 1878 में हुआ था तो जली से करें दोस्तों कि जो राष्टवात की अउधर्णा का जन्म हुआ था तो कब हुआ था यह इंपोर्टेंट है दोस्तों कई बार एक जाओं पूछे गए हैं तो दोस्तों यह हुआ था 1789 की जो फ्रांसी सी करांती हुए थी उस हम लोग देखते हैं 1947 के बाद हम लोग भारत में देखते हैं राष्टवात के बहुत तेजी से उधर हुआ था इस प्रकार हमारे देश में भी और यह 1789 करांती से ही देन है जो पूरी दुनिया में राष्टवात की आपको जागरती मिलती है आगे चलते हैं अगले कोशन क ने विल्यम पर्थम ने या गैरवल्डी ने तो जन सेक्सक्राश करें दोस्तों कि रख्त और आलो की नीग को इसने अपनाई थी तो नुए अपनाई थी और ऑफ सिर्फ नमबर एहां पर करेक्ट दुस्तों आप एक आप कमेंड वग दुसरे क्योंक्शन का एंसर भी दिखते हैं कितने लोग कमेंट वक्सा बताते हैं अगला कुश्चन देखें जर्मनी और इटली के समय फ्रांस का सासा कौन था नेपोलियन बोनापार्ट नेपोलियन थर्ड या विक्टर इम्नुवल या बिलियम प्रथम तो जो जो 18-17 में ठीक है जर्मनी और इटली का एकिकरांड हुआ था उस समय जर्मनी एवं इटली के एकिरांड के समय फ्रांस का सासा कौन था बताना है आपको कि फ्रांस का बहुत ही जोड़ जवस्त था देखें हम लोग देखते हैं तो यहां पर दुस्तरों जोड़ी करण देखते हैं जो अगले के दरफ अगले खुर्शन देखें लिए मारियां किस देश की राष्टवाद की परतिक थी तो Palowana अन्यान है ठीकें जिसको अप देखेंगे एंसाइटी के अंतरगत कच्छा दस्का जो समाजी विज्ञान है उसके पहले ही चेप्टर है यूरोप में राष्टवात उसके अंतरगत एक महिला है जो चित्र बना हुगा मारियन के चित्र उसमें उसको सवतनंता का प्रतिक के रूप में दिखाए गया है तो यहां तो यहां पर दूस्तों जो प्रांस से क्रॉंटी क्राणती होई थी उसे मारियान जार्मेनिया भी नाम आता है यह दोनों ठीक प्रतिक की रुप में बनाये गए थे तो आप इस भात को ध्यान रखी गए जो आप उसके बारे में घृत्जा जाधा जानना चाहते हैं तो आ आगे चाहते दोस्तों फैडिक सराय कौन था तो जो फ्रहांस किस्टा कार था नियुक्त एस चित्रकार था जापान जापने शी além जूरे लेगत पर नाइस हाँ आण थि कॉस्त क्रामत क्यूंक थी इस में जो आपका राष्टवाद मेंBayamine देखाना किसको देखा था मार्यान मार्यान को चीतर बना इनौल चीतर कारता वो था ठीक सराइब ठीक दोस्तों आगे चलते हैं तो अपसे नमबर यहां आपके एस परिच्छान होई पीजी टीटीट के अंतर पुछे प्रशन है और यह यूपीसिक प्रशन पूचा गया दो तो आप दियान रखें दोस्तों यहां पर इंपर्डेंट है प्रशन को देखिए जब फ्रांस चीकता है तो बाकी यूरोप को सर्दी जुखाम हो जाता है यह सब्द किसने कहें नेपोलियन ने बेसमार्क ने लुई फिलिप ने या मैटर निक ने तो दोस्तों जल्दी से गेस करिए दूस्तों किस ने कहा है कि जब फ्रांस चीकता है तो बाकी यूरोप के लोग को सर्दी जुखाम हो जाता है तो दोस्तों कहा था वह अगले कोश्चन के दिरफ चले अगला देखेगा जर्मेनिया रूपक है जर्मेनिया जो चित्र था किसका रूपक था प्रांसेसी गंडाजी का बिटिस राष्टवात का या जर्मन राष्टवात का या जापानी राष्टवात का तभी हमने पीछे डिस्कस किया था इसके बारे में दोस्तों दो चित् जर्मेनिया किसे संब्सक्राइब किसका है जर्मन राष्ट्वाथ का हैं अगले कोशिन के तरफ इसका कि वियाना सम्मेलान यानि भी यहाना संधी सम्मेलान कह सकते हैं जिया तो जर्मनी के चांसर्ण ने या फ्रांस के सासक ने पॉलिएन बोनापाट ने तो ज़से बताए दोस्तो जो बियाना की संदिक या समयलन हुआ था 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 निक तो नाम है याद रखे दोस्तो डूट मेटर निक ये इसने ही क्या किया था इस संदिक मेलन में मेजवानी किया था अगले कोशन के तरफ अगले कोशन देखे दोस्तो यूरोप में 19 सदाबदी के सुरुवाती दसकों में राश्टी एकता से संबंदित बिचार किस अधाना से जूरे थे तो यूरोप में 19 सदाबदी के सुरुवाती दसकों में राश्टी एकता से संबंदित जो विचार किस अधाना से जूड़े थे उसको कर तो चैसे तो कर दोद्र दोस्तो उद्रवात ठिक है उदर्वात तो दोस्तो उदर्वात से जूड़ा से तो आप सभी को पता हो ना ची है जेंया इटान के कि याद रखी कि अगले प्रश्ण के तरफ चलते हैं तो अगला प्रश्ण जो देखते हैं वो क्या है चैनल के सब्सक्राइब लेजिए और बिले अगले वीडियों फिर मिलते हैं तब तक लिए जय हैं जय भरत